तो यह राजमान बॉक्स करने वाले हैं यार M40 स्नाइपर राइफल और इसकी स्केल की बात कि जाते हैं तो यार 1-1 स्केल की यह गन है मतलब कि जितना साइच का रियर होता उतने साइच का यह भी गन है और यह 18 साल साथिक बच्चों के लिए तो खतरनाक तो होगा है या तो 18 कुलोड होता है लोड होता है कैसे फायर होता है तो चलो फयंस लिजर लाइट है जो amps Yak और यह गनतु देख सकती अ कि यह आर देखने में कुछ आईसा आपको देखने घ्याएज तो इसको रखते हम साइद में नीचे रखते हैं और हम निकालते हैं इसकोप तो याज यë रहा हमारा सकते हो पिंदुली आपको अतलों कुंछ तो सतले करे doc की क्ाइल्टि की क्वाइल्टि क्या एक्फी देखने मिल जा थी देख सकते हो काफी ड्यूरेबल है रहाँ तो चलो सारे पार्ट को रहे करके असेंबल कर लेते हैं और अभी तेक आप चैनल को सस्क्राइब नहीं की होता है नीचे लाल कलर का बटन होगा उसको दबा के कर लो सस्क्राइब क्योंकि हम ऐसे यह amazing amazing वीडियो जार हमेशा आपके लाते रहते हैं और वीडियो को लाइक करना यार तो बिलकुल भी मत भूलना तो चलो सबसे पहले हमा टेच करते हैं इसमें ये ङैटक्स है तो इसकोप ते हमारा लग चुका है तो पूरी गन की ये बात कि जाएं तो कुछ ऐसा देखने को मिलता है तो अदर इसके साथ इथना बुलिट आपको देखने को मिलता है तो अलग से बुलिट्स भाई कर सकते हो अमेजन प्यालक से बुलेट्स भी मिलता है तो यार फायर करने के लिए सबसे पहले आपको उपर से देख सकते हो याँ पे कैप दिया हो गया होगा इसके अंदर आपको बुलेट्स डालने है और उसके बात से क्या करना पड़ेगा आपको यह नीचे वाला जो हिस्सा दिख रहा है इसको नीचे करके ऐसे रिलोड करना पड़ेगा ऐसे तो यह रिलोड हो चुकिए फिर आपको उपर ऐसे कर लेना और फिर उसको प्रेस करोगा ऐसे वाओ काफी तगड़ी आवाजा यार तो चलो इसमें सबसे पहले हम बुलेट्स डालते है और फिर आपको दिखाते हैं रिलोड और फायर करके चलो यार आप हम इसको रिलोड कर लेते हैं तो यह रिलोड करने के लिए सिंपल सा आपको पीछे ऐसा करना है और यह हो चुका है रिलोड तो चलो अब फायर करके दिखाता हूँ मैं इस पीश का क्या हालत होता है तो देख सकते हूँ यहां पर मैं इसको लगाता हूँ सिंपल सा और देखता हूँ यार फायर करने के बाद से यह क्या हो रहा है तो देख सकते हो यार बुलेट्स यार पूरी इसके अंदर चली गई है वाउ देख सकते हो कितनी अंदर बुलेट्स यार इसके अंदर चली गई तो इससे अंदाजा लगा सकते हो कि यार ये गंद कितना ज्यादा खतरनाक है तो चलो अब करते हैं इसकी फायर टेस्टिंग में अपने देखा ये था औरहली ठीड़ है काफी खतर नाक टरीके से तोड़ा इन उस राइफल ने तो सुनड़ है तो चलो लाइफल नकर लंख नहीं भूदे भी काफी सारे वीडियो से लाने का तो यह यह राइफल ते यह वाके में काफी तगड़ा है तो आर मैंने जटने भी ग्लास पर सुट किया ज़िस Little तो सारे ग्लास को लगभाग तोड़ी दिया है सारे ग्लास को इधार से गया है और बुलरज इधार से बाहाँ चीड के निपल ये देख सकते हो काफी खतर्नाक तरीक से ओद आ कई च्छेकंज हो इस देक्दा यह न इस उख दिया है और काफी तगड़ा है और इस पैज़ अच्छी आपको देखने को देखने को मिल जाती है तो अगर आप इसको बाई करना चाते हो तर नीचे लिंक डिस्क्रिप्सिन में मिल जागा वहाँ से जाकर आप इस गन को पर्चेस कर सकते हो अगर ये गन आपको कैसा लगा हम नीचे कमेंट करके जरूर बता है और यार अभी तक चैनल को सस्क्राइब नीचे लालकर का बटन होगा उसको दबाकर कर लो सस्क्राइब वीडियो को लाइख भी कर दिना क्योंकि हमेशा ऐसे ही ऐसे अमेजिंग वीडियो चार आपके लिए लाते रहते हैं तब तक लिए बाय और मिलते हैं इस अमेजिंग वीडियो के साथ